फोर्थाइन यूज नजर हर खबर पर राश्णपती के अभिभाशन पर लगातार चर्चा हो रही है और अभिभाशन के विशे पर विपक्ष ने भी अपनी बात रखी अन्य दलों की लोगों ने भी अपनी बात रखी मानिनी उपाध्रिक्ष महदे मैं इस विशे को कहना चाहती हूँ कि भारत में लोगतंत्र का पर्व सबसे बड़ा पर्व होता है और लोगतंत्र के पर्व में जो जनादेश मिलता है वो जनादेश भारत की जनता का होता है इस बार का जो जनादेश है वो इस बात को प्रमारित करता है कि ये देश इस बार करवट ले रहा है एक नई आकांशाओं के साथ नई आशाओं के साथ और भारत का जन जन नई आशाओं को आलिंगन बद करने के लिए कि खड़ा है पुरे देश में जो जनादेश मिला है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार को पाधक्ष मोहदय में कहना चाहती हूँ कि दोनों हाथ से जनता ने आशिरवाद दिया है और दोनों हाथ से अगर जनता ने आशिरवाद दिया है तो उस विशे को इस सदन में ये मेरे लिए आश्चेरे का विशे था नेता प्रतिपक्ष ने कहा कि आप लोगों को सुहाने सपने दिखा कर इस पदपे आ गए आपकी सरकार बन गई है खुला खुला जनादेश का अपमान इस सदन में नेता प्रतिपक्ष ने अपने भाशन के दोरान किया ये बात मुझे कभी गले नहीं उतरी उन्होंने कहा कि हम ये नहीं कर पाएंगे ये बात सच है आप नहीं कर पाएंगे आप गरीबों की चिंता नहीं कर पाएंगे ये बात सच है ये बात सच है कि आप महिलाओं की चिंता अभी तक न किये हैं और ना आप उस पर कर पाएंगे आपने अलप संख्यक वर्ग को वोट की तुष्टी करण की राजनीती के लिए आपने उप्योग किया है इसलिए आप नहीं कर पाएंगे आपने इस बात को सच कहा और लगातार लगातार जो चीजें आपने कही हैं आप कहते हैं कि आप नहीं कर पाएंगे जो हमने किया देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो किया है सच बात है उपाध्यक्ष महदे मैं आपको कहना चाहती हूँ आपके माध्यम से इस सदन में कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने चिंता की इस देश के अगर महिलाओं की चिंता अगर उन्होंने की है तो इस भाव के साथ में किया जिस प्रकार से एक पिता अपने बेटी की चिंता करता है एक भाई अपनी बेहन की चिंता करता है जब शौचाले बना शौचाले बनानी की बात होई मैंने एक समाचार पत्र में कॉंग्रेस के एक नेता का वक्तव में पढ़ा कि हमने शोचाले बनाने के लिए प्रधान मंत्री को नहीं प्रधान मंत्री बनाया है इस देश की जन्ता ने अश्यर का विश्य था लेकिन उस बेटी से पूछिए जो पूरे दिन इंतजार करती है कि सूरज ढल जाए अधेरा हो जाए तो मैं बाहर चली जाओ और जब वो बाहर जाती है अगर दिन में उसे जाना पड़ता है उसके आत्म सम्मान को जो ठेस लगती है उपाध्यक्ष मौहदे में केवल कहना चाहती हूँ कि उस आत्मा सम्मान के ठेस को केवल और केवल वो बेटी वो बहन ही समझ सकती है जो खुले में शौच जाती है एक देश में प्रधान मंत्री जिन इस बात की चिंता की कि अगर शौचाले बनना चाहिए वो मेरी बिटिया जो बाहर जाती है उसके आत्म सम्मान को रोज ठेस लगती है वो आत्म सम्मान को ठेस नहीं लगे इसलिए उन्होंने शौचाले बनवानी की बात किये और शुरुबात करी इस देश में देश के प्रधार मंत्री बहुत पहले भी हुए उपाध्यक्षमाद आज बहुत सारी बात हुई मुझे लगता है कि इस विपक्ष में एक बात तै है इन्होंने कभी भी पाँच साल में दो हज्जार चौदा के बाद आज तक इन्होंने कभी भी सरकार की तारिफ नहीं करी और कोई दिन कोई सुबह ऐसा नहीं हुआ जिसमें इन्होंने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी की सरकार को कोसने की शुरवात नहीं की हो लेकिन कोई ऐसा दिन नहीं बीता मानी उपाध्यक्ष मोहदे जिसमें इस देश का गरीब दोनों हाथ से दिन निकलने के साथ देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी को आशिरवाद न अगर यह जनादेश मिला है तो इस जनादेश के पीछे बहुत बड़ा कारण भी रहा है लगातार लगातार पांस सालों तक काम करने की ताकत रही है मानियो पादेक्ष महदे उच्वला योजना इस देश के प्रधान मंत्री ने देश की जनता से हावान किया कि जो लोग सक्षम है वो सबसीडी छोड़ दे इस देश के इतिहास ने करवट ली एक करोड बीस लाख लोगों से जादा लोगों ने सबसीडी प्रधान मंत्री के अहवान पर ततकाल छोड़ दी ये इस देश का इतिहास से बंदूओ मैं आपको इस बात को कहना चाहती हूँ कि वो सबसीडी जिक तारिक को छूटी उसके बाद उजवला योजना की शुरवात हुई देश की प्रधान मंत्री एक गरीब परिवार से आते हैं गरीबी क्या होती है ये उन्होंने देखा है गरीबी को भोगा है और उन्होंने अपनी माता जी को जो गीली लकड़ी अपने बेटे को भोशन देने के लिए 172 सिग्रेट के दुए के बराबर धुआ अपने बेट प्रधान मंत्री ने इस बात के चिंता नहीं करी लेकिन इस देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी बनने के बाद उन्होंने चिंता की कि वो मा जो अपने बच्चों को भोजन देने के लिए चूला जलाती है लकड़ियां जलाती है 172 सिग्रेटों के दुए को एक सदन के बैठे की सीमा तैहे उसके नुसारी हम सब में पाइब प्लीज आप कहें दो मानी उपदिक्ष मोधि मैं बहुत कम शब्दों मैं बहुती हूं आप मुझे बारबार बार तोखेगी तो मेरा बीसे छूट जाएगा आप मैं केवल इतना कहना चाहती हूं कि देश में जो करवट बदल रही है उसको विपक्ष को सराहना चाहिए बार बार आज विश्यो पर चर्चा हुई उसमें बार बार इतिहास की बात हुई मानी आनन शर्मा जी ने इतिहास की बात की हमने कब न का रहा हम मानते हैं कि भारत देश गौरोशाले इतिहास का साक्षी रहा है समरिद इतिहास का साक्षी रहा है और ये समरिद इतिहास ही रहा है जिसमें हमने 21 जून को जो योगा डे हमारे देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी की देन है आज विश्व में हमें लोग फिर से विश्व गुरू का दर्जा देनी की अगर तयारी कर रहे हैं तो वो हमारे प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी जी के कारण कर रहे है। ये शुरुवात होई है और अगर कुछ अच्छा हुआ है तो उसे भी कहिए। चाहे उज्वला योचना की बात हो और हमारे हाँ शौचाले की बात हो। आज इस विशे पर एक में जरूर बात कहना चाहूंगी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को बार बार उपहास की नजर से देखा गया। वो समय को याद करिए जिस समय इस भारत की राजधानी की सडकों पर निर्भया कांड हुआ था और निर्भया कांड के उपर पूरा युवर्ग सडक के उपर था वो निर्भया कांड के बाद एक 80 करों रुपए की राशी कोंटेस की सरकार ने दी लेकिन उसकी एक भी कि अगर कुछ बेहतर हुआ है तो उसे जरूर करिए और उसे सराहिए क्योंकि यह पेक्षा है कोसियमत यह देश का प्रधान मंत्री वो प्रधान मंत्री है जिसने अपने 365 दिन में एक दिन अपने लिए नहीं जिया है मैं केवल अपनी अंतीन बात कहके अपनी बात को समाप्त करूँगी आज आनन शर्मा जी ने कहा कि निंदक नियरे राखिये आंगन कुटी छवाए मैं चाहती हूँ कि ऐसे निंदक पांच वर्षों के बाद भी हम सब लोगों के साथ जरूर रहे मेरी शुकामना है कि वो जर पालन करते हैं जिसको जिसमें कबीरा खड़ा बजार में लिये लुखाटी हाथ जो घर्फों के आपना आए हमारे साथ हम इस परमपरा के पालन करने वाले लोगे धन्यूर इस तरह की और खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल फूर्थ हाई नियूस साथी बै